असलाम जीक्ण क्लास हम कंटिन्यू कर एंगे डिफिकल्टी इन क्लाडिस्ट अनालेसिस को जिसमें हमारा नेक्स्ट पॉंट है रेस्टिक्शन और टू डायगनौस्टिक करेक्ट्र क्यूंकि जो ख्राइडिस्ट है वो टौट्ञिव करेक्टर्ज पर वेस नहीं करते हैं बल्के वो कहते हैं कि सिर्फ चिव स्छान आपओ माफीज इंपॉर्ठंट है they ignore the parental character they even ignore the arctopomorphies जो कि करेक्टरिस्टिक होती है इस स्पिशी की और या बाकी सब किरेक्टर को जो है वो इगनोर कर देती है जब कि एक अच्छी classification के लिए totality of characters को consider करना भूँ हुँ ज़्यादा ज्रूरी है sometimes ancestral characters बहुँ ज़्यादा important होती है जैसे के मैमल्स में वर्टिब्रेल कॉलम जो के एक ancestral करेक्टर है और वर्टिब्रेल कॉलम जो है वो सब वर्टिब्रेट को युनाइट करा है एक टेक्जा बना रहा है वर्टिब्रेटा जिसमें जितने भी वर्टिब्रेल कॉलम रखने वाले एनिमल हैं वो सब उसमें पाए सेती हैं बाकिस लगे सब करेक्टर को छोड़ देती हैं जिससे भी एक फाल्स क्लासिफिकेशन आती हैं जैसे कि आर्ट अपमफिस को इगनोर कर दिया जाए आपको उफिस भू करेक्टर्स होती हैं जो के एक जब बुद्वर इन्सेस्टर ने दो सिस्टर ग्रूप पर एक्जामपल दी नर्डशार्ट इसप इसस्टर ग्रूप में वह उां जब करेक्टर मुझूदड हैंगे यह ट्ग्जा की करेक्ट्रिस्टिक आपको पिस जैसे क आप अपोमफिस इन बर्ड को एक ही टेक्जा में रखेंगे सिर्फ इसलिए कि उनके अनके श्टर सेमन जबके यह एक बहुती आ आप जिसक्षिए करें तो इसलिए अप जस्टिफिकेशन नहीं होगी हमारी किसी भी तरह की लासिफिकेशन को तो Art-Apom Office हमें एनाजनेसिस के बारे में भी बताती हैं यानि ये भी बताती हैं कि जो sister टेक्जर हैं वो अपने parental टेक्जर से कितने ही डिफरेंट हो चुकी है तो इनको consider करके ही हम true जो classification है phylogenetic classification है वो कर सकते हैं क्यूंकि इनकी कोई theory of ranking नहीं है असलाम लेकुम जो classification में एक साउंड classification में जो ranking है या rank है वो degree of difference की बेस पर दिया जाता है यानि आप अराम से ये guess कर सकते हो कि अगर जीनस में मुझूद दो animals हैं या दो डिफरेंट जीनस से बिलॉंग करते हैं या दो डिफरेंट phylum से बिलॉंग करते हैं तो आपको जाएगा करने जो एनिमें कि जाफेंट ज़ाइगा तो क्यूंकि ये डिफरेंट बिलॉंग करते हैं और कहते हैं कि नहीं कर सकते हैं कि कौन से मुझूद इंग्नूर करना चाहिए तो इस थारह से हम उनकी जो ranking है वह वह बहुत ही ज्यादा हाफ़जर्ण हो साएगी यहां करेंगे कि नहीं कर सकेंगे कि कौन से रैक में मुझूर्जू है नि लिए में इसलिडिंग रिलेशंशिप को इगनूर करते हैं और सिर्ञूतरक में मुजूर्जह डेक्स को देखते हैं कि और चायच होती हैं कि एन स्धिडियरव प्रसूर्रIST जब करता से तो इसके लिए इसको एगनोर कर देना का मतलब यह है कि यह जो स्टैम क्रियेट होती है वो किसी भी क्लासिफिकेशन में नहीं आती है तो यह क्लासिफिकेशन में करते हैं जिसके वजह से जो पूरी के पूरी डाइवरस्ट्ट्री है उसको आप एंकाउंटर नहीं कर रहे हैं अगेन वही है प्लेस्मेंट अफ एंसेस्ट्रल स्टम स्पीशिस तो यह स्टम स्पीशिस जो हैं जिससे दो होलो फालाटिक सिस्टर टैक्जा बने हैं इनको कुछी भी टैक्जा में इंक्ल्यूड नहीं किया जा सकता जब तक हम प्रिंशिपल फॉलो फाली को छोड़ना दे होलो फालीकि टैक्जा में जो इंसेस्टर रंक इसकर आइजायं है तो जब हम इनसेटिर को जो एगनोर कर देती हैं तो स्टम स्पीशीज़ यह पूरी क्लासिफकेशन से एक निकल गई उसको हम सिर्फफर उसको कोई रेंक नहीं दिया जासकता उसको कोई टैक्जा असाइ डील नहीं कर सकते हैं जैसे कि वो को फोसल को प्लीज़ौं का नाम देती हैं और उब हैं कि निकि क्लासिकेशन करना ज़ूरी नहीं है जिब कि ऐसी बहुत से फोसल्डी सुस्टी ख нужए पार्ट हैं जितने के लिविंग और जो से भाशिरिके नहीं beads हैं रिदे तो आप। यह बहुत ही स्टेबल है। लेकिन आप इसा नहीं है। यहां परैगि देखें कि विपिर्टी के गईय है। लेका एक गैफ स्काफ एकशा को लेकर कॉसिपेशा की गयी दिसकावर होने डिस्कावरर होने क्लासिफिकेशन जैसे बी में आप देख सकते हैं कि पूरी क्लासिफिकेशन ही चेंज हो गई है और इनकी आप इसमें रेलेशनशिप भी बदल गया है सारे का सारा तो इसका मतलब यह है कि आप इसकी बेस पर जो है वो क्लासिफिकेशन नहीं कर सकते हैं यह इंस्टेबल किस यह लॉंग के तोर पर भी आ सकता है कि डिफिकल्टीज क्लाडिस अनालेसिज यह दो के दरमयान कमपैरिजन भी आ सकता है यह इसको एक शॉर्ट कुस्टन के तोर भी पूछा जा सकता है